नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में नक्सलवाद यहां के नेताओं और प्रशासन के बड़े पदाधिकारी की देन. जयराम महतो। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के द्वारा राजगंज हाई स्कूल में बदलाव संकल्प यात्रा के तहत एक सभा का आयोजन किया गया। सभा में हजारों की संख्या में महिला पुरुषों ने भाग लिया। सभा के दौरान मोटरसाइकिल रैली भी निकाली गई थी, जिसमें भारी संख्या में युवक झारखंडी परिधानों में ढोल नगाड़े, डीजे आदि के साथ पहुंचे थे। मोटरसाइकिल जुलूस क्षेत्र का भ्रमण करते हुए सभा स्थल हाई स्कूल मैदान पहुंची, जहां पर जयराम महतो ने सभा को संबोधित में करते हुए कहा है कि झारखंड में नक्सलवाद यहां के नेताओं और प्रशासन के बड़े पदाधिकारी की देन है। नक्सलवाद वहीं पनपता है जहां इन नेताओं को जमीन चाहिए होती है। नक्सलवाद के नाम पर यह नेता जमीन हड़प कर यहाँ के बड़े-बड़े उद्योगपतियों को देते हैं। आज तक किसी भी उद्योगपति का बेटा गोली से नहीं मरा, बल्कि इस गोली के शिकार यहाँ के पुलिस और नक्सली होते हैं। 30 और 31 को Ranchi में मुड़मा जतरा मेला, तैयारी पूरी। झारखंड के आदिवासियों की ऐतिहासिक मुड़मा जतरा 30 और 31 अक्टूबर को लगने वाला है। इसको लेकर प्रशासन और आयोजन समिति की ओर से सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। झारखंड की राजधानी Ranchi से सटे मांडर प्रखंड में मुड़मा में यह आयोजन किया जा रहा है। केंद्रीय राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा की ओर से शक्ति स्थल खुट्टा मुड़मा में आयोजित वार्षिक दो दिवसीय ऐतिहासिक मुड़मा जतरा 30 अक्टूबर को शक्ति स्थल स्थित जतरा खुट्टा की सरगुजा फूल से और सरना धार्मिक अनुष्ठान के साथ पाहन पूजा के द्वारा पूजा के साथ जतरा का शुभारंभ किया जाएगा। इस संबंध में सरना धर्मगुरु बंधन तिग्गा ने बताया है कि यात्रा के शुभारंभ में मुख्य अतिथि के रूप में झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी और समापन समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन के साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शिरकत करेंगे। मेरी माटी मेरा देश को लेकर झारखंड से 700 अमृत कलश भेजे गए दिल्ली। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम के लिए राज्य भर से संग्रहित 700 से अधिक अमृत कलश लेकर पार्टी कार्यकर्ता विशेष ट्रेन से दिल्ली के लिए रवाना हुए। इस दौरान Ranchi रेलवे स्टेशन पर बीजेपी के कई वरीय नेता उपस्थित रहे। बता दें, अमृत कलश लिए 700 भाजपा कार्यकर्ताओं को विशेष ट्रेन से दिल्ली के लिए विदा किया गया। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि जिस तरह का उत्साह अमृत कलश और मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम को लेकर है, वह दर्शाता है कि भारत के लोग अपनी मिट्टी से कितना प्रेम करते हैं।
उत्पाद विभाग की कार्रवाई, एमआरपी से अधिक मूल्य पर शराब बेचने वाले कर्मचारी हटाए गए। राजधानी Ranchi की शराब दुकानों में एमआरपी से अधिक मूल्य पर शराब बेचने वाले कर्मचारियों पर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। Ranchi डीसी और उत्पाद विभाग के सहायक आयुक्त के निर्देशानुसार Ranchi के 12 शराब दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई की गई। बता दें, राजधानी Ranchi में खुदरा शराब दुकानदारों में कर्मचारियों के द्वारा एमआरपी से अधिक मूल्य पर शराब बेचने की शिकायत लगातार डीसी और उत्पाद विभाग को मिल रही थी। मामला संज्ञान में आने के बाद सभी एरिया के उत्पाद निरीक्षकों को मामले की जांच कर रिपोर्ट मांगी गई थी। जांच में खुदरा शराब दुकानों के विक्रेताओं के खिलाफ बहुत सारे साक्ष्य मिले हैं। विदेशी मेहमानों ने किया Ranchi के बाजार का भ्रमण। राजधानी Ranchi में चल रही महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 टूर्नामेंट में शामिल होने आए विदेशी खिलाड़ियों ने रविवार को Ranchi के बाजार का भ्रमण किया। मलेशिया और जापान के खिलाड़ी लालपुर स्थित एक मॉल में जमकर खरीदारी की। बता दें, वुमेन्स एशियन चैंपियंस ट्रॉफी प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए Ranchi पहुंचे विदेशी मेहमानों के लिए संडे फंडे के रूप में व्यतीत हुआ। रविवार के दिन इन खिलाड़ियों ने मिलकर राजधानी के बाजार का भ्रमण किया और अपनी अपनी पसंद की चीज़ें खरीदी। मलेशिया और जापान के खिलाड़ी एक निजी मॉल में शॉपिंग करने के लिए पहुंचे, जहां मॉल के लोगों ने विदेशी मेहमानों का खुले दिल से स्वागत किया। 30 अक्टूबर को मनरेगा कर्मी करेंगे मंत्री आवास का घेराव। सेवा नियमितीकरण सहित 10 सूत्री मांगों को लेकर राज्य भर के करीब छप्पन सौ मनरेगा कर्मी लगातार आंदोलन कर रहे हैं। अपने आंदोलन के अगले चरण में सोमवार को राज्य भर के मनरेगा कर्मी ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करेंगे। झारखंड राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के बैनर तले होने वाले इस प्रदर्शन की तैयारी पूरी कर ली गई है। संघ से मिली जानकारी के अनुसार राज्य भर के मनरेगा कर्मी इसमें शामिल होंगे। झारखंड राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के अध्यक्ष जॉन पीटर बागे ने कहा है कि राज्य सरकार मनरेगा कर्मियों की लगातार उपेक्षा कर रही है। जो वादे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने किया था उसे पूरा नहीं किया जा रहा है। जेएमएम की चुनौती, इससे अच्छा हॉट बाजार में सभा कर लेते बीजेपी। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को चुनौती देते हुए कहा है कि वे लाल नीली खाली कुर्सियों में सभा करने से अच्छा हॉट बाजार में सभा करें। पार्टी महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने दावा किया है कि शनिवार को Ranchi के हरमू मैदान में हुई उनकी सभा में कुर्सियां खाली थी। उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि बाबूलाल मरांडी का तो समझ में आता है, लेकिन इतनी बड़ी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष की सभा में कुर्सियां भरी होनी चाहिए थी। छह विधानसभा को मिलाकर सभा करने के बाद भी कार्यकर्ता नहीं जुटे। सुप्रियो भट्टाचार्य ने उन्हें चुनौती देते हुए कहा है कि महिला, आदिवासी और दलित का दावा करने वाले जेपी नड्डा यह बताएं कि मणिपुर किस देश का प्रदेश है।
पलामू में उप मुखिया की जमकर धुनाई। झारखंड के पलामू में सेलारी पंचायत के वार्ड नंबर पाँच में मनरेगा के तहत की गई मेड़बंदी योजना में साइन नहीं करने पर उप मुखिया रंजीत शर्मा व उसके परिवार की जमकर पिटाई कर दी गई। बताया जा रहा है कि मेड़बंदी योजना में मास्टर रोल निकालने पर पीटू पासवान उप मुखिया पर साइन करने के लिए दबाव बनाए हुआ था। शुक्रवार की रात करीब नौ बजे पीटू अपने भाई शैलेश एवं नारद के साथ उप मुखिया घर पहुंचा और साइन करने के लिए फिर से दबाव बनाया। उप मुखिया पेपर पढ़कर सुबह साइन करने के लिए तैयार थे, लेकिन तीनों भाई हस्ताक्षर करने के बाद ही उनके घर से जाने को तैयार थे। इसी बीच कहा सुनी के दौरान विवाद होने लगा। आवाज़ सुनकर पास के टोले से पासवान समाज के कई लोग लाठी डंडे से लेकर मौके पर पहुंच गए। पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव की कांग्रेस में वापसी। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के अभियान आ अब लौट चले के तहत शनिवार को पूर्व शिक्षा मंत्री गीता श्री उरांव ने इटकी रोड स्थित आगमन बैंक्वेट हॉल में अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। इस अवसर पर झारखंड प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे तथा प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने माला एवं पट्टा पहनाकर उनका पार्टी में स्वागत किया। बता दें, अविनाश पांडे ने कहा है कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी द्वारा भारत जोड़ो यात्रा का परिणाम है कि लोगों का झुकाव कांग्रेस की ओर तेजी से बढ़ रहा है। गीता श्री उरांव ने जब पार्टी छोड़ी थी तो वो किसी पार्टी में गई नहीं थी। उनके खून में कांग्रेस की विचारधारा है और इनके आने से पार्टी को बल मिलेगा। dumka में सीएम के आगमन को लेकर पुलिस अलर्ट। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को dumka के कुमड़ाबाद में पथ निर्माण विभाग के माध्यम से निर्मित उच्च स्तरीय पुल का उद्घाटन करेंगे। वह Ranchi से सीधे कार्यक्रम स्थल के निकट बनाए गए हेलीपैड पर चौपर से उतरेंगे और यहां निर्मित 2.34 किलोमीटर लंबा उच्च स्तरीय पुल का उद्घाटन कर सभा को भी संबोधित करेंगे। इस पुल के निर्माण कार्य का शिलान्यास 12 फरवरी 2012 में हुआ था। राजवीर कंस्ट्रक्शन कंपनी ने इस पुल का निर्माण कराया है। पुल निर्माण में एक सौ अंठानवे पॉइंट एक एक करोड़ रुपए खर्च किया गया है। नाबालिग बच्चे और अभिभावक हो जाए अलर्ट, डीएसपी का सख्त आदेश। हजारीबाग में यातायात व्यवस्था को लेकर और बेहतर करने के लिए लगातार यातायात विभाग की टीम लगातार काम कर रही है। दो दिन पहले शनिवार को ई रिक्शा चालकों का वाहन लाइसेंस, पंजीयन और बीमा की भी जांच की गई थी। रविवार को डीएसपी प्रशिक्षु प्रशांत कुमार ने सड़क पर उतरकर नाबालिग मोटरसाइकिल चालकों के खिलाफ अभियान चलाया। इस दौरान दो दर्जन से अधिक मोटरसाइकिल चालकों को पुलिस ने विभिन्न मामले में चालान भी काटा। जांच के दौरान पकड़े गए नाबालिगों को उनके अभिभावकों को बुलाकर चेतावनी दी गई। डीएसपी प्रशांत कुमार ने चेतावनी देते हुए अभिभावकों को नाबालिगों को वाहन नहीं देने की अपील की है।
मतदाता जागरूकता को लेकर मुड़मा मेला पहुँचे अफसर। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार के निर्देश पर मुख्यालय में पदस्थापित पदाधिकारीगण लगातार विभिन्न जिलों का भ्रमण कर रहे हैं। वे जिलों में चल रहे मतदाता सूची के स्पेशल समरी रिवीजन से जुड़े कार्य का न केवल अनुश्रवण कर रहे हैं, बल्कि मतदाता जागरूकता कार्यक्रम को भी संचालित करवा रहे हैं। इसी क्रम में रविवार को Ranchi के माडर विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत 10 मतदान केंद्रों पर जाकर स्पेशल कैंपों का निरीक्षण मतदाता सूची के नोडल ऑफिसर गीता चौबे एवं उप निर्वाचन पदाधिकारी मुख्यालय संजय कुमार द्वारा संयुक्त रूप से किया गया। कचरा जलाने के दौरान Ranchi के चाय बागान में धमाका। झारखंड के Ranchi जिले के नामकुम थाना क्षेत्र के चाय बागान इलाके में कचरा जलाने के दौरान रविवार को जोरदार धमाका हुआ। धमाका इतना जबरदस्त था कि पूरा चाय बागान कुछ देर के लिए थर्रा गया। इस हादसे में कचरा जला रहा बंटी नाम का युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। स्थानीय लोगों की सहायता से घायल को अस्पताल पहुंचाया गया। इस इलाके में ब्लास्ट की खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और पूरे मामले की जानकारी लेकर जांच पड़ताल की। बताया जा रहा है कि कैंपस के लोग हमेशा की तरह मुख्य गेट के पास कचरा फेंकते थे। इसी कचरे को जलाने के दौरान जोरदार धमाका हुआ है। झारखंड के रईस चोर स्विफ्ट कार से जाते थे स्कूलों में चोरी करने। गुमला जिले के बसिया थाना की पुलिस ने तीन शातिर चोरों को पकड़ा है। इसमें सिसई मेन रोड निवासी मोहम्मद दानिश अकरम उर्फ विक्की, बेड़ो निवासी इमरान आलम व रहमत नगर सिसई के सरफराज अंसारी शामिल हैं। इन तीनों चोरों ने झारखंड के गुमला, खूंटी व Ranchi के विभिन्न स्कूलों में दर्जनों चोरी की घटना को अंजाम दिया है। ये लोग अलग अंदाज में चोरी करते थे, स्विफ्ट कार में बैठकर घूमते थे और उसी कार को लेकर चोरी करते जाते थे। जमशेदपुर में बीमार कुत्तों को बसाने के लिए बनेगा आशियाना। जमशेदपुर की पहचान हमेशा से डॉग लवर्स यानी श्वान से प्यार करने वाले लोगों से हो रही है। फिर चाहे डॉग विलायती हो या देसी, कुत्तों के प्रति इसी प्यार का असर है कि जमशेदपुर में डॉग लवर्स की एक ऐसी सेना काम करती है जिसे स्ट्रे डॉग आर्मी कहा जाता है। ये स्ट्रे डॉग आर्मी गली मोहल्लों में बीमार बेसहारा कुत्तों की मदद करती है, उन्हें उपचार उपलब्ध कराती है, उनके लिए शेल्टर की व्यवस्था करती है और इसके बाद उन कुत्तों को गोद लेने के लिए लोगों को खोजती है।
झारखंड से स्मार्ट मीटर हटाने की मांग। झारखंड से बिजली की स्मार्ट मीटर हटाने की मांग करते हुए लोगों ने रविवार को अल्बर्ट एका चौक के पास मानव श्रृंखला बनाई। रांची विद्युत उपभोक्ता मंच के इस आयोजन में मौन प्रदर्शन किया गया। इसका नेतृत्व लक्ष्मी नारायण मुंडा ने किया है। इस दौरान बैनर पोस्टर के माध्यम से केरल की तर्ज पर झारखंड से स्मार्ट मीटर हटाने, बिल बढ़ोतरी वापस लेने, मीटर की थर्ड पार्टी से जांच कराने, दिल्ली की तर्ज पर 200 यूनिट बिजली निःशुल्क करने समेत कई मांगे की गई। इस दौरान पर्चा भी बांटा गया है। भाजपा के षड्यंत्र का जवाब जनता देगी, चंपई सोरेन। आदिवासी कल्याण व परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि टुंडी की धरती ऐतिहासिक भूमि है, जहां से अलग अलग झारखंड राज्य के निर्माण के आंदोलन की शुरुआत दिसोम गुरु शिबू सोरेन की अगुवाई में की गई। इस आंदोलन में कई आदिवासी मूलवासी शहीद हुए। आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में समाज के अंतिम व्यक्ति तक सरकार की विकास योजनाएं धरातल पर पहुंच रही है। उक्त बातें मंत्री चंपई सोरेन अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की ओर से प्रखंड मुख्यालय टुंडी में आयोजित शिलान्यास सह परिसंपत्ति वितरण समारोह में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन के चार वर्षों के कार्यकाल में दो साल कोरोना महामारी काल रहा, जिसमें सभी काम ठप थे। बावजूद इसके मात्र दो साल में ही हेमंत सरकार ने पूरे प्रदेश में चहुमुखी विकास का काम किया है, जो आज धरातल पर दिख रहा है। झारखंड राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल एक से सात नवंबर तक। झारखंड राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का उद्घाटन एक नवंबर को करीम सिटी और श्रीनाथ कॉलेज में होगा। सोनारी में शनिवार को ट्राइबल कल्चर सेंटर में इसकी जानकारी दी गई। आयोजकों ने बताया है कि उद्घाटन समारोह में अभिनेत्री मंदाकिनी आएंगी। बिष्टुपुर माइकल जॉन ऑडिटोरियम में तीन से छः नवंबर तक बीस फिल्में दिखाई जाएगी। वहीं एक से सात नवंबर तक झारखंड राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के चौथे संस्करण का आगाज किया जा रहा है। एक और दो नवंबर को श्रीनाथ विश्वविद्यालय और करीम सिटी कॉलेज एवं तीन से छः नवंबर तक माइकल जॉन ऑडिटोरियम में फिल्मों का प्रसारण होगा। एचईसी के कर्मचारियों ने दी आंदोलन की चेतावनी। एचईसी के कर्मचारियों को वेतन नहीं मिलने से उनके अंदर आक्रोश बढ़ता जा रहा है। पिछले 20 महीने से वेतन का इंतजार कर रहे कर्मचारियों को यह उम्मीद थी कि दुर्गा पूजा के मौके पर उन्हें वेतन मिलेगा। प्रबंधन ने दुर्गा पूजा के मौके पर भी कर्मचारियों को वेतन नहीं दिया, जिस वजह से कर्मचारी आक्रोशित हैं। पिछले 20 महीने से वेतन नहीं मिलने के बाद एचईसी के कर्मचारी अब फिर से आंदोलन के मूड में आ गए हैं। एचईसी मजदूर संघ के वरिष्ठ सदस्य भवन सिंह बताते हैं कि केंद्र में बैठी भाजपा की सरकार को एचईसी कर्मचारियों का दर्द नहीं दिख रहा है।
पारसनाथ पर्वत पर बाइक की सवारी के खिलाफ अभियान। पारसनाथ पर्वत पर बाइक की सवारी के विरुद्ध मधुबन पुलिस ने कड़ा रुख अपनाया है। शनिवार को देर शाम पहाड़ के रास्ते में छापेमारी कर पुलिस ने तीन दर्जन बाइक जब्त कर ली है। इससे बाइक चालकों के बीच हड़कंप मच गया है। बताया जाता है कि पारसनाथ पर सैकड़ों बाइक चालक तीर्थयात्रियों को बाइक से डाक बंगला तक पहुंचाते हैं। कम पैसे व कम समय में यात्रा पूरी करने की लालच के कारण तीर्थयात्री बाइक की सवारी भी करते हैं। बता दें, उबड़ खाबड़ रास्ते पर बाइक चालक जान जोखिम में डालकर यात्रियों को पर्वत तक ले जाते हैं। पारसनाथ पर बढ़ती बाइक की सवारी को देखते हुए शनिवार को मधुबन पुलिस ने कार्रवाई की है। बाबूलाल ने कार्यकर्ताओं के साथ सुनी पीएम के मन की बात। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने Ranchi के विद्यानगर में भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात के 106वें संस्करण को सुना। मन की बात कार्यक्रम में पीएम मोदी ने झारखंड के वीर सपूतों को नमन किया। कहा कि 15 नवंबर को पूरे देश जनजातीय गौरव दिवस मनाएगा। यह विशेष दिन भगवान बिरसा मुंडा की जयंती से जुड़ा हुआ है। भगवान बिरसा मुंडा हम सब के हृदय में बसे हैं। सच्चा साहस क्या है और अपनी संकल्प शक्ति पर अडिग रहना किसे कहते हैं, ये हम उनके जीवन से सीख सकते हैं। उन्होंने कहा है कि भारत में आदिवासी योद्धाओं का समृद्ध इतिहास रहा है। इसी भारत भूमि पर महान तिलका मांझी ने अन्याय के खिलाफ बिगुल फूका था। इसी धरती से सिद्धू कान्हू ने समानता की आवाज़ उठाई। योगेंद्र तिवारी के अकाउंट से बाबूलाल को पैसा गया झामुमो। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा द्वारा शनिवार को हेमंत सरकार पर लगाए गए आरोपों का जवाब देते हुए जेएमएम प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को चुनौती दी है। उन्होंने जेपी नड्डा को श्वेत पत्र जारी कर बताने को कहा है कि शराब घोटाला के आरोपी योगेंद्र तिवारी के अधिकृत बैंक खाता से सुनील तिवारी के माध्यम से बाबूलाल मरांडी को पैसा मिला या नहीं। वहीं जेपी नड्डा ने झारखंड के मौजूदा सरकार में जमीन घोटाले को लेकर आरोप लगाया था, जिस पर जवाब देते हुए सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि केंद्र की मोदी सरकार में सबसे बड़ा जमीन घोटाला हुआ है। जेपी नड्डा इसका जनता को जवाब दे। जनजाति सुरक्षा मंच ने मनाई कार्तिक उरांव की निन्यानवीं जयंती। बेड़ो स्थित महादानी मैदान में जनजाति सुरक्षा मंच द्वारा कार्तिक उरांव की निन्यानवीं जयंती सह यात्रा समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में आदिवासी समाज के लोग पारंपरिक वेशभूषा में ढोल, मांदर और नगाड़ों की थाप पर घोड़ा दलों के साथ नाचते गाते शामिल हुए। बता दें, कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि पूर्वी सिंहभूम के डीडीसी परमेश्वर भगत शामिल हुए।
रघुवर दास 31 को उड़ीसा के राज्यपाल पद की लेंगे शपथ। रघुवर दास 31 अक्टूबर को उड़ीसा के राज्यपाल के रूप में शपथ ले सकते हैं। सोमवार को वे उड़ीसा के पुरी पहुंचेंगे और श्री जगन्नाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। बता दें, 31 अक्टूबर को उड़ीसा के छब्बीसवें राज्यपाल के रूप में शपथ ले सकते हैं। शपथ ग्रहण समारोह 31 अक्टूबर को सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट भुवनेश्वर के राजभवन में आयोजित होने वाला है। इसी बीच मनोनीत राज्यपाल रघुवर दास सोमवार सुबह ट्रेन से पुरी पहुंचेंगे। झारखंड में वोटर कार्ड का काम शुरू। झारखंड में वैसे सभी छात्र छात्राओं जिनकी आयु 17 से 18 साल के बीच है, उनका भावी मतदाता के रूप में मतदाता सूची में निबंधन के लिए फॉर्म छः भराया जाएगा। वर्तमान में कक्षा ग्यारहवीं एवं बारहवीं में पढ़ रहे ई विद्या वाहिनी के माध्यम से ऐसे सभी नौ लाख चालीस हजार भावी मतदाताओं की सूची सभी जिलों को भेज दी गई है। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सह स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव रवि कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों, निर्वाचन निबंधन पदाधिकारियों तथा अन्य पदाधिकारियों के साथ संयुक्त रूप से वर्चुअल बैठक की। इस क्रम में उन्होंने इस अभियान में दोनों अधिकारियों के बीच बेहतर समन्वय पर जोर दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.